Hello friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ चॉकलेट केक बनाने का बहुत ही आसान तरीका, जिसके लिए हम प्रीमिक्स रेडी करेंगे और ये प्रीमिक्स आप स्टोर करके भी रख सकते हैं और जब आपका मन करे फिर जस्ट इसमें दो इंग्रेडिएंट ऐड करने होते हैं और आपका बहुत ही बेहतरीन चॉकलेट केक रेडी हो जाएगा। इस तरह से अगर आप प्रीमिक्स बनाकर रखते हैं तो ये चॉकलेट बच्चे भी बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस तरह से बनता है ये चॉकलेट प्रीमिक्स। अगर आपको ये वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए बिना देरी किए स्टार्ट करते हैं आज का ये वीडियो। Chocolate cake premix बनाने के लिए हमें मिल्क पाउडर चाहिए, maida, sugar, cocoa powder, baking soda, baking powder, citric acid, cornflour. बस ये सिंपल से इंग्रेडिएंट है और इसे हम एक ग्राइंडिंग जार में लेके चर्न भी करेंगे ताकि सारी चीज़ें एक सार हो जाएं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं इसे बनाना। मैं ग्राइंडिंग जार में ही सारे इंग्रेडिएंट ऐड कर रही हूँ। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने डाला है, ये हाफ कप का मेजरिंग कप है, मैंने पूरा एक कप इसमें मैदा डाला है। तो मैदा आप इसको बिल्कुल अच्छे से मेज़र करके डालें, बहुत ज़्यादा भर कर नहीं डालें क्योंकि इसमें मेज़रमेंट बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है क्योंकि ये प्रीमिक्स बन रहा है, आप इसमें एडजस्ट नहीं कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक कप मैंने डाला है मैदा, साथ ही मैंने डाला है हाफ कप शुगर। आप बारीक शुगर भी डाल सकते हैं, मोटी, क्योंकि इसने पिसना ही है इसके बाद। हाफ कप के साथ मैंने वन टेबल स्पून और शुगर डाला है ताकि थोड़ी मिठास अच्छी रहे। कोको पाउडर मैंने इसमें डाला है टू टेबल स्पून और ये भी आप अच्छे से मेज़र करके डालें, इसे आप घटा बढ़ा सकते हैं। साथ ही मैंने डाला है वन टेबल स्पून कॉर्न स्टार्च। इसके साथ ही इसमें गया है मिल्क पाउडर, ये भी मैंने वन टेबल स्पून ही ऐड किया है। इसमें बेकिंग सोडा हम डाल रहे हैं हाफ टी स्पून, साथ ही बेकिंग पाउडर है वो भी हाफ टी स्पून ही इसमें जाएगा, तो दोनों इक्वल क्वांटिटी में है। ये एक कप के लिए सारी मेज़रमेंट है। सिट्रिक एसिड, ये यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह का होता है सिट्रिक एसिड, नमक की तरह कह सकते हैं इसे, और इसे नींबू के फूल भी कहते हैं। ये यहाँ पर रिप्लेस करता है विनेगर और लेमन जूस को। तो अगर आपके पास सिट्रिक एसिड नहीं है इन केस, तो आप बाद में जब ये प्रीमिक्स आपका रेडी हो जाए, जब आप केक बनाने लगे, तब आप विनेगर या फिर लेमन जूस डाल सकते हैं। तो यहाँ पर सिट्रिक एसिड बिल्कुल ध्यान से डालें, जस्ट एक पिंच मैंने डाला है और इसको अच्छे से चर्न कर लिया है। तो ये देखिए आप कितना फाइन सा ये पाउडर बन गया है। ये एज इट इज़ आप इसको स्टोर कर सकते हैं क्योंकि मिक्स तो ये हो चुका है, बट मैं इसको अगेन एक बार सीव कर लूँगी ताकि सारे इंग्रेडिएंट बहुत अच्छे से मिक्स हो जाएं। ये ना हो कि कहीं पे बेकिंग पाउडर ज़्यादा है कहीं पे कम। तो इसको इस तरह से छानने से ये इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाते हैं सारे इंग्रेडिएंट। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया फाइन टेक्सचर इसका है, जैसे मार्केट में प्रीमिक्स मिलते हैं केक के, उसी तरह का बिल्कुल ये है।
तो बस ये प्रीमिक्स बनाकर आप स्टोर करके रख सकते हैं छः महीने तक, कोई भी ख़राब नहीं होगा। तो जब भी केक बनाना हो जस्ट आपको सिंपल से स्टेप फॉलो करने हैं, वो मैं आपके साथ यहाँ शेयर कर रही हूँ। मैंने एक कप मैदा के साथ ही ये सारे मेज़रमेंट आपके साथ शेयर किए हैं। अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बनाना चाहते हैं तो इन सारे मेज़रमेंट को डबल या ट्रिपल आप उसके अकॉर्डिंग कर सकते हैं, तो आप उसको स्टोर करके भी रख सकते हैं। मैं इस पूरे मिक्सचर के साथ अभी केक बना रही हूँ। तो यहाँ पर मैंने पतीले को प्रीहीट करने रखा है क्योंकि मैं पतीले में बना रही हूँ और इसे पाँच से छः मिनट तक मीडियम फ्लेम पर प्रीहीट करें। कढ़ाई में बना रहे हैं तो सेम वे आप इसी तरह से प्रीहीट करें और अवन को भी। अब यहाँ पे जो मिक्सचर मेरे पास है उसमें मैं ऐड कर रही हूँ टू टेबल स्पून ऑयल। साथ ही इसमें ऐड करेंगे मिल्क, तो हाफ कप मैं इसमें ऐड करूँगी मिल्क। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने एग्जैक्ट वन हाफ कप लिया है और इसको धीरे धीरे करके इस मिक्सचर में ऐड करेंगे और एक स्मूथ सा बैटर बनाएंगे जिस तरह की हम केक के लिए बनाते हैं। अगर आप प्रीमिक्स टू कप के हिसाब से लेते हैं तो उसी तरह से दूध और ऑयल की क्वांटिटी भी आप बढ़ा लें। तो आपने देखा कि जस्ट सिंपल प्रीमिक्स आपके पास होना चाहिए, फिर आप बस ऑयल और मिल्क के साथ इस केक को रेडी कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल हो जाता है इसका स्टेप क्योंकि आपको सारे इंग्रेडिएंट इकट्ठे नहीं करने हैं, जस्ट आप मिक्स करके रख लें उसे। और आप देख सकते हैं कितना बढ़िया और सिल्की इसका टेक्सचर आया है। यहाँ पर मैंने इस केक में एक्स्ट्रा थोड़ा सा दूध ऐड किया था, पर मैं आपको सजेस्ट करूँगी कि अगर आप एक कप के साथ बना रहे हैं तो बस उतना ही मिल्क रहने दें जो हाफ कप में हमने डाला है। मैंने यहाँ पे टू टेबल स्पून एक्स्ट्रा डाला था तो उसकी वजह से थोड़ा सा रनी हो गया था मेरा बैटर। तो बस आप इस तरह से मिक्स कर दें। कई बार जैसे आटे से हम बनाते हैं तो एक कप से ज़्यादा जा सकता है मिल्क, तो ये आप अपने बैटर को देखकर ही एडजस्ट करें। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं बहुत ही अच्छा सा सिल्की बैटर ये हमारा रेडी हो गया है। इसको हम सिक्स इंच के टिन में बनाएंगे। सिक्स इंच का आप राउंड या फिर स्क्वायर टिन ले सकते हैं। और सबसे पहले आप टिन को अच्छे से ऑयल से ग्रीस कर दें, चाहे तो नीचे पार्चमेंट शीट लगा लें या फिर मैदा को डस्ट करके भी इस टिन को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो अच्छे से साइड में भी ऑयल लगा दें ताकि डीमोल्ड करना आसान रहे। और यहाँ पर मैं मैदा डस्ट कर रही हूँ इसमें ताकि इसमें एक कोटिंग हो जाए और फिर से डीमोल्ड करना आसान रहे। टिन अच्छे से रेडी हो चुका है और हमारा बैटर भी रेडी है। तो अब बैटर को इसमें पोर करेंगे और आप देख सकते हैं इस तरह का इसका टेक्सचर रहना चाहिए, बहुत ही स्मूथ सा है। और बस इसको अच्छे से फिल कर लें और उसके बाद इसको अच्छे से टैप कर लें।
टैप करने से इसके सारे एयर बबल्स निकल जाते हैं। यहाँ पे पतीला भी प्री हीट हो चुका है, तो यहाँ पर बड़ी केयरफुली आप इसको रखें इसके अंदर, क्योंकि काफ़ी गर्म होता है पतीला इस टाइम पे। और बस इसे लिड से कवर कर दें। यहाँ पर मैंने जो एक मिस्टेक की मैं आपके साथ शेयर करती हूँ, मैंने ग्लास लिड लगाया था तो साइड से ये थोड़ा सा एयर इसकी निकलती है, तो ऊपर से बहुत जल्दी ये कुक नहीं होता है। तो आप ऐसा कोई ढक्कन लगाएं जिससे ये पूरा कवर हो जाए ताकि कोई भी एयर बाहर नहीं निकले। आप यहाँ देख सकते हैं ऊपर वाली लेयर को कुक होने में काफ़ी टाइम लग रहा है, इसकी वजह से काफ़ी बैटर फ्लो भी हो गया है बाहर। तो ये चीज़ का आप हमेशा ध्यान रखें कि जो भी लिड लगाएं वो अच्छे से टाइट हो उसके ऊपर। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं केक बन गया है, बट साइड से इसमें थोड़ी सी प्रॉब्लम आ गई है। तो बस इसे इसी तरह से निकाल लेंगे और अच्छे से ठंडा होने देंगे। केक को देखने से ही पता चल रहा है कि केक कितना सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बना है। बस थोड़ा सा ये लिड की वजह से इस पर चिपक गया है। मैं यहाँ पर कट करके आपको दिखाती हूँ, फिर आपको इसका टेक्सचर पता चलेगा। केक काफ़ी सॉफ्ट एंड स्पॉन्जी बना है। तो आप भी ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें, आपको ज़रूर पसंद आएगी।
इस तरह से प्रीमिक्स रेडी करने से केक बनाने का जो प्रोसीजर है वो एकदम आधा हो जाता है। तो यहाँ पर बस यही बात का आप ध्यान रखें कि जो सिट्रिक एसिड इसमें हम ऐड करें उसको बिल्कुल पिंच डालें, उससे ज़्यादा बिल्कुल भी नहीं डालें, वो काफ़ी स्ट्रॉन्ग होता है तो आपके केक को बिगाड़ भी सकता है। तो बस मेज़रमेंट को अच्छे से फॉलो करें और जो प्रोसीजर बताया है उसे फॉलो करें तो आपका केक एकदम बढ़िया बनेगा। उम्मीद करती हूँ आपके लिए ये वीडियो यूज़फुल रहा हो। अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.